और चलिए सीधे आपको लिए चलते हैं एक्सीलेंस एजुकेशन अवार्ड, जहां पर Managing Editor Zee Hindustan के शमशेर सिंह संबोधित कर रहे हैं।
हर साल हम एजुकेशन को लेकर इस तरह के कॉन्क्लेव करते हैं, उन लोगों को सम्मानित करते हैं जिनका शिक्षा के क्षेत्र में, समाज के क्षेत्र में अहम योगदान होता है। आज, आज भी हम उन तमाम, तमाम लोगों को सम्मानित करेंगे, उनका अभिनंदन करेंगे जिन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में एक अहम भूमिका निभाई है। मैं शिक्षक हूं, ये तीन शब्द ऐसे हैं जिनके सामने कोई भी शब्द या कोई भी रेखा ख-, कुछ भी खड़ा नहीं होता। ये तीन शब्द अपने आप में काफी मायने रखते हैं। zee media का मानना है, ये सोच है हमारे ceo purushottam vaishnav जी का, कि जो व्यक्ति, क्योंकि आप Zee Hindustan के अगर टैगलाइन को देखेंगे तो हमारा संवाद राष्ट्रवाद, यानी हम, हमारा संवाद ही राष्ट्रवाद है। हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं, राष्ट्र के हित की बात करते हैं, राष्ट्र के विकास की बात करते हैं, राष्ट्र के लिए बात करते हैं। Zee Hindustan का, zee media का मानना है कि जिस किसी व्यक्ति का राष्ट्र निर्माण में, राष्ट्र के हित में, राष्ट्र को मजबूत बनाने की दिशा में थोड़ा सा भी योगदान है तो वो सम्मान के हकदार हैं, उनका अधिकार है और हमारा फर्ज है उन्हें सम्मानित करना, उन्हें सम्मान देना। और इस अवार्ड का मकसद ही यही है, हम उन्हें नमन करते हैं, उन्हें सम्मानित करते हैं। यहां कहा जाता है कि खास करके मैं तो ये काफ़ी ज़्यादा इसको फॉलो करता हूं कि बाकी सब जगह जितना भी भाषण दे लूं, शिक्षक अगर सामने बैठे हों तो वहां बोलती बंद हो जाती है। तो थोड़ा घबराया हुआ भी हूं। कुछ पुराने साथी भी हैं, गोविंद सिंह जी हैं, हम लोग आज तक में साथ काम करते थे, अब शिक्षक हैं, इनके सामने भी अब डर लगता है बात करने में। दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं, बाकी और शिक्षकगण हैं। जो कोरोना काल था, उस समय में शिक्षकों की क्या भूमिका होती है, शिक्षक कितना अहम होते हैं, एक बार और साबित कर दिया। जब हाईवे बंद थे, रेल की पटरियां सूनी थी, हवाई मार्ग बंद थे, अगर देश में कोई चल रहा था, किसी चीज़ पे रुकावट नहीं लगी थी, तो वो थी शिक्षा। बेशक ऑनलाइन ही सही, लेकिन शिक्षा पे कोई रोक नहीं लगी। शिक्षा उसी रफ्तार से चल रही थी, छात्र उसी तरह पढ़ रहे थे। यूं कहे तो मैं, मेरे भी दो बच्चे हैं, वो ज़्यादा पढ़ रहे थे क्योंकि ऑनलाइन उन पे भी इस क्लास जाने से ज़्यादा वो घर से पढ़ रहे थे। तो मैं उस समय को, आप सब लोगों ने उस फेज को देखा है, आप सबों ने उस फेज को महसूस भी किया है जो दो साल गुजरे हमारे। सारी चीज़ें जब बंद थी, बस एक चीज़ उसी रफ्तार से चल रही थी, या यूं कहें कि उससे ज़्यादा रफ्तार से चल रही थी, तो वो शिक्षा थी। तो इसीलिए मैं चाहूँगा कि एक बार हमारे शिक्षकों के लिए आप लोग तालियां बजाएं, जो कोरोना में भी रुके नहीं। ऐसा नहीं है कि वहाँ से बुरी खबरें नहीं आई, हर यूनिवर्सिटी से आती थी, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, जेएनयू हो, देश के तमाम यूनिवर्सिटी हो, वहाँ से भी कोरोना के समय में बुरी खबरें आती थी, लेकिन ये ना रुके ना थमे, उसी रफ्तार में, यूं कहें उससे तेज़ रफ्तार में आगे बढ़ते रहे। Zee Hindustan की जहां तक बात करें, मुश्किल से दो साल हमें हुए हैं। इस दो साल के सफ़र में हमने कई सारे मुकाम हासिल किए। हमारे आप अगर शो को देखेंगे, हमारे प्रोग्राम को देखेंगे, बस हम देश हित की बात करते हैं। चाहे शाम में हमारा डिबेट हो, देश को जवाब दो, या राष्ट्रवाद हो, वंदे मातरम हो, हमारी कोशिश उन मुद्दों को छूने की होती है जो राष्ट्रहित से जुड़ी हुई होती है, राष्ट्रहित को संजोती है। साथ ही Zee Hindustan का की कोशिश होती है कि छोटे से छोटे जगहों में, जो टीयर टू, टीयर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स जो कस्बे होते हैं, छोटे-छोटे, आप कहें कि ब्लॉक लेवल तक, जहां की खबरें दब जाती हैं, जहां की खबरें नेशनल मीडिया में जगह नहीं पाती हैं, हमारी कोशिश होती है कि उन खबरों को दिखाने की, उन खबरों को यहां तक लाने की।
और एक और हमारी कोशिश है, जो हम टैगलाइन हमारा है भी, समस्या ही नहीं समाधान भी। कई खबरों में, हालांकि बेहद ईमानदारी से कहूँगा, उसमें सौ फीसदी सफलता हमें नहीं मिली है, बट कई खबरें ऐसी होती हैं जहां हम समाधान तक भी उसको एजेंडा बना के, मुहिम बना के हम समाधान तक को ढूंढ लेते हैं। और यही हमारी यूएसपी है, जिसे लोग पसंद कर रहे हैं, जिसे दर्शक देख रहे हैं और हमें उसका सम्मान भी मिलता है। आज हम शिक्षा को लेके कई सारी बातें करेंगे, शिक्षा नीति को लेके बात करेंगे। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, मैं बस इतना कहूँगा कि शिक्षक ही एक ऐसा समाज है जिसका सम्मान उतना ही था, है और आगे रहेगा भी। इसी के साथ मैं अपनी बात यहीं ख़त्म करना चाहता हूं। एक बार फिर आप सबों का धन्यवाद।
बहुत।